हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज के वीडियो में हम कपड़ों से निकलने वाली बेकार फोम सीट से बहुत ही यूजफुल से कुछ आइडियाज़ बना के रेडी करेंगे। छोटे-छोटे से और बहुत ही जल्दी बनने वाले आइडिया हैं, पर बहुत ही यूजफुल से हैं। तो आप एक बार वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। और इस तरीके की फोम ना अक्सर कपड़ों पे, साड़ी पे आते ही रहती है और हम इसको बेकार समझ के फेंक देते हैं। तो इस तरीके से हाथ रख के हमको ये देखिए यहाँ पे फोम सीट को कट कर लेना है। तो मैं इसका साइज भी आपको बताऊंगी कि किस साइज पे हमको कट करना है। तो ये देखिए पाँच इंच चौड़ाई रखना है और दस इंच लंबाई रखना है और फोम को कट कर लीजिएगा। और उसी साइज पे बेडशीट का कपड़ा, शर्ट का कपड़ा, आपके पास जो भी कपड़ा है आप उसको भी कट कर लीजिएगा। तो दो पीस कपड़े के यहाँ पे ये देखिए मैंने कट कर लिए हैं और बीच पे हमको फोम सीट रखना है और नीचे कपड़ा, बीच में फोम सीट और फिर ऊपर कपड़ा, और इस तरीके से सिलाई लगा के रेडी कर लेना है। अब सेम साइज पे दो पीस कपड़ों के और कट कर लेना है। तो ये देखिए दो पीस मैंने और कट कर लिए हैं। तो इस तरीके से दो पीस कपड़ों की कट कर लेंगे। अब फोम शीट को भी कट कर लेंगे। तो ये देखिए छोटा सा टुकड़ा हमको फोम शीट का कट करना है, तो दो पीस इस तरीके से कट कर लेंगे। और कपड़ों के ये देखिए इस तरीके से बीच में फोम शीट रख के कपड़े को फोल्ड करके चारों तरफ से सिलाई लगा लेंगे और दोनों पीस को सेम तरीके से कट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से चारों तरफ से सिलाई लगा के ये दोनों पीस हमारे रेडी हैं। अब ये देखिए इस तरीके से रखना है इनको। तो एक पीस इस तरफ रखेंगे और एक पीस इस तरफ, और बीच में ना हमको एक डेढ़ इंच का गैप रखना है। तो ये देखिए ऐसे अच्छे से कपड़ों को बराबर करके रख लेंगे और बीच में डेढ़ इंच दो इंच का आप गैप ज़रूर दीजिएगा। अब इसके चारों तरफ हमको सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए सिलाई लगा के दोनों तरफ से हल्की सी गोलाई देना है। तो इस तरीके से दोनों तरफ से हल्की सी गोलाई दे देंगे। अब गोलाई देने के बाद ये देखिए इस तरीके से कुछ रेडी हो जाएगा। अब हमको लेना है पाइपिंग के लिए पट्टी। तो आप साड़ी से भी पाइपिंग पट्टी के लिए कपड़े को कट कर सकते हैं, या फिर आपके पास यदि कोई कपड़ा है तो आप अपने पसंद के कलर से पाइपिंग पट्टी लगा के रेडी कर सकते हैं। ये देखिए डबल करके कपड़े को रखना है और फिर एक बार और नीचे की तरफ कपड़े को फोल्ड कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे मैंने सिलाई लगा ली है एक बार और पाइपिंग पट्टी को अटैच कर लिया है और बारीक बारीक कट लगाएंगे चारों तरफ। और फिर इस तरीके से ये देखिए पट्टी को पलट के सिलाई लगा के पाइपिंग पट्टी बना के चारों तरफ से रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए ये रेडी हो गया है। अब मैं ना आपको इसका यूज भी बताऊंगी।
तो इसका यूज ना आप गरम बर्तन को पकड़ने के लिए कर सकते हैं और बेकार फोम से इस तरीके के आप और भी बर्तन को पकड़ने के लिए बना के रेडी कर सकते हैं। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब यहाँ पे हमको एक छोटा सा कपड़े का टुकड़ा कट करना है जिसकी लंबाई और चौड़ाई हमको बराबर रखना है। तो मैंने यहाँ पे सात इंच लंबाई रखी है और सात ही इंच मैंने चौड़ाई रखी है। अब इसको हमको बीच से कट कर लेना है और छोटे से कपड़े से आप इसको बना सकते हैं। छोटी सी फोम का टुकड़ा हमको चाहिए। ये देखिए बीच से कट करने के बाद इसी के साइज पे हमको फोम सीट को भी कट कर लेना है। और ना जब भी हम कपड़े लेने जाते हैं तो अक्सर कपड़ों में इस तरीके की फोम सीट निकलती ही है और इसको हम फेंक ही देते हैं। तो इनसे ना हम बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बना के kitchen के लिए, घर के लिए रेडी कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे ये देखिए मैंने ना दो पीस कपड़े के कट कर लिए हैं और बीच में मैंने फोम सीट रखी है। तो अब इनको कैसे सिलाई लगाना है देख लेते हैं। नीचे की तरफ हमको फोम सीट रखना है, बीच में जो भी हमारा कपड़ा उसको सीधा करके रखना है और ये ऊपर की तरफ वाले कपड़े को मैंने उल्टा करके रखा है और एक सिलाई लगाने के बाद मैंने पलट के ऊपर की तरफ भी टॉप स्टिच लगा लिया है। ये देखिए, और फिर चारों तरफ से इस पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो तीन इंच इसकी चौड़ाई है और सात इंच इसकी लंबाई है। अब ये देखिए इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करके बराबर से कट कर लेंगे और दो तरफ से ये देखिए नीचे की तरफ से और यहाँ पे किनारे पे हमको सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए बहुत ऐसे ना आप और भी बना के रेडी कर सकते हैं और बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाता है। अब ये देखिए कपड़ों को कैंची से या पेन की हेल्प से ना ये देखिए ऐसे धीरे धीरे से फोल्ड कर लीजिएगा तो ये आराम से निकल के बाहर आ जाएगा। तो इस तरीके से ना धीरे धीरे से कपड़े को खींच के या फिर पेन से आप सीधा कर लीजिएगा इसको, तो बहुत ही आसान तरीके से ये सीधा हो जाएगा। तो यहाँ पे ये देखिए इस तरीके की जो चम्मच होती है उसके अंदर इस तरीके से ये देखिए हैंडल के लिए हम इसको यूज कर सकते हैं। जब भी आप खाना बनाएंगे तो आपको चम्मच गर्म नहीं लगेगा और बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसान तरीके से ये बन के रेडी हो जाता है। अब यहाँ पे हमको लेना है एक कपड़ा जिसकी लंबाई और चौड़ाई हमको बराबर रखना है। तो यहाँ पे मैंने चौदह इंच लंबाई रखी है और चौदह इंच चौड़ाई रखी है और बीच में मैंने फोम शीट रखी है और नीचे की तरफ ये देखिए साड़ी का कपड़ा है और इस पे ना चारों तरफ से सिलाई लगा के बीच पे थोड़ी सी जगह मैंने छोड़ी थी और पलट के फिर मैंने एक सिंगल पीस रेडी कर लिया है। अब ये देखिए कपड़े को इस तरीके से तिकोना शेप दे देंगे और एक तरफ किनारे से हमको साढ़े चार इंच पे निशान लगाना है। तो ये देखिए इस तरीके से साढ़े चार इंच पे निशान लगाएंगे और फिर नीचे की तरफ भी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और दूसरी तरफ भी साढ़े चार इंच पे निशान लगा के नीचे की तरफ भी मैंने निशान लगा लिया है। अब बस सिंपल सी हमको कुछ सिलाई लगाना है और हमारा बहुत ही प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो जाएगा।
तो ये देखिए एक तरफ सिलाई लगा ली, अब दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लेंगे और फिर इस तरीके से कपड़े को ये देखिए फोल्ड करेंगे और फिर हमको साढ़े चार इंच पे निशान लगाना है। और ये देखिए नीचे की तरफ भी चौक से निशान खींच लेंगे और सिलाई लगा लेंगे। इसी तरीके से दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लेंगे। तो कुछ इस तरीके से ना ये हमारा बॉक्स बन के रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए ये इस पे भी सिलाई मैंने लगा ली। अब चारों तरफ से सिलाई लगाने के बाद ये कुछ इस तरीके से रेडी है। तो आप चाहें तो इसको इस तरीके से भी यूज कर सकते हैं, डाइनिंग टेबल पे, kitchen पे, छोटी-छोटी चीज़ों को स्टोर करने के लिए ऐसे भी आप यूज कर सकते हैं, ऐसे भी अच्छा ही लगेगा। अब ये देखिए मैंने ना इसको इस तरीके से फोल्ड कर लिया है अंदर की तरफ। और ये देखिए ये जो हमारी जो ये जो कपड़ा जो बाहर निकला हुआ था ना, तो उसको इस तरीके से हमको बाहर की तरफ फोल्ड करना है, ये देखिए। और इस पे हाथ से सिलाई लगा लीजिए या फिर मशीन से सिलाई लगा लीजिए, आपको जो इजी पड़े वैसे आप सिलाई लगा के इसको इस तरीके से रे-, रेडी कर लीजिएगा। तो इस तरीके की ये देखिए डिज़ाइन बन जाएगी और देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। तो इस पे आप इस तरीके से इसको आप डाइनिंग टेबल पे यूज कर सकते हैं, kitchen पे यूज कर सकते हैं इस तरीके से। तो आइडिया कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब यहाँ पे हमको कपड़ों का सिर्फ छोटा सा टुकड़ा लेना है। ये देखिए दो कपड़े के मैंने छोटे-छोटे टुकड़े कट कर लिए हैं। अब दोनों कपड़ों को बराबर से रखेंगे और कटोरी की हेल्प से ये देखिए गोल सर्कल कट कर लेंगे और इसको ना आप बड़े छोटे साइज पे बना सकते हैं। अब ये देखिए फोम सीट को भी सेम साइज पे कट कर लेना है। अब नीचे की तरफ कपड़े को रखेंगे, बीच में फोम सीट रखेंगे और फिर ऊपर की तरफ कपड़े रख के चारों तरफ से सिलाई लगा लेंगे और बीच पे भी कुछ सिलाई लगा के रेडी कर लेंगे। अब यहाँ पे लेना है पाइपिंग के लिए पट्टी, तो एक डेढ़ इंच चौड़ी हमको पाइपिंग के लिए पट्टी लेना है और इस तरीके से ये देखिए रख के चारों तरफ से सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने चारों तरफ से सिलाई लगा के इसको रेडी कर लिया है। अब बारीक बारीक हमको कट लगाने हैं और फिर इसको पलट के एक बार और सिलाई लगा लेंगे तो हमारी पाइपिंग पट्टी लग के रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से ये बन के रेडी हो जाएगा। आप इसके ऊपर ना गरम बर्तन रखने के लिए इसका यूज कर सकते हैं और इसको आप चाहें तो और बड़े साइज पे भी बना सकते हैं। तो ये देखिए छोटे-छोटे जो गरम जो बर्तन होते हैं उनको आप रखने के लिए kitchen पे यूज कर सकते हैं या फिर टेबल वगैरह पे आप चाय के जो कप होते हैं तो उनको रखने के लिए कर सकते हैं, ढकने के लिए ढक्कन के जैसे भी इसका यूज कर सकते हैं आप।
तो यहाँ पे मैंने ली है बेडशीट और फोम शीट। तो ये देखिए इस तरीके से फोम शीट को रखेंगे और फिर कपड़े के ऊपर फोम शीट को रखना है। और आप चाहें तो ये देखिए इस तरीके से गोल सर्कल ना हमको कट कर लेने हैं। तो आप किसी भी प्लेट की हेल्प से भी इस तरीके से गोल सर्कल कट कर सकते हैं। तो दो पीस मैंने कपड़े के कट किए हैं और एक फोम शीट कट करी है। तो ये देखिए अब इस पर इस तरीके से बीच बीच पे सिलाई लगा के और चारों तरफ भी सिलाई लगा के इसको रेडी कर लेना है। अब ये देखिए इस तरीके से रेडी हो गया है। अब इसके चारों तरफ हमको ऐसे नाप लेंगे और फिर पाइपिंग पट्टी लगा के हमको रेडी कर लेना है। तो पाइपिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पे साड़ी का कपड़ा यूज किया है, आप किसी कॉटन के कपड़े का भी यूज कर सकते हैं। तो चारों तरफ से ये देखिए इस तरीके से डबल करके सिलाई लगा लेंगे। तो एक बार मैंने सिलाई लगा ली, अब बारीक बारीक कट लगाएंगे और फिर इसको पलट के एक सिलाई लगा के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से सिलाई लगाना है तो हमारी पाइपिंग बनके रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे ना इसका यूज आप रोटी कवर के जैसे भी कर सकते हैं। इसी तरीके का सेम और बना लीजिए और आपके ये रोटी कवर बनके रेडी हो जाएंगे। अब यहाँ पर मैं आपको इससे और भी एक आइडिया बना के रेडी करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए इसको ना बीच से हमको कट कर लेना है। तो बीच से मैंने कटिंग कर ली। अब बस ये देखिए इस तरीके से फोल्ड करके इस पे हमको किनारे से सिलाई लगा लेना है। तो सिर्फ एक सिंपल सी सिलाई लगाना है हमको। तो ये देखिए ये मैंने कुछ एक दो सिलाई लगा के अच्छे से पक्का कर लिया है और ये दूसरे वाले पीस पे भी इस तरीके से फोल्ड करके ना सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए दोनों पे मैंने सिलाई लगा ली। अब इसको ये देखिए इस तरीके से पलट लेंगे दोनों पीस को। तो ये देखिए हमारे छोटे-छोटे से ये दो पीस हमारे बन के रेडी हो गए हैं। तो आप इनका यूज ना इस तरीके से गरम बर्तन को पकड़ने के लिए कर सकते हैं और बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।